नमस्कार, मैं अंजना, स्वागत है आपका मध्य प्रदेश की टॉप न्यूज में।
रीवा जिले के मनगवां पुलिस ने शनिवार की सुबह कंटेनर से नशे की तस्करी करने वाली गैंग का पर्दाफाश कर दिया है। बताया गया है कि पहली दबिश मुखबिर की सूचना पर मनगवां के कुंईया नहर के पास दी गई। वहां नशीली कफ सिरप की खेप कंटेनर से उतारकर ट्रैक्टर ट्रॉली में लोड हो रही थी। तभी आईजी द्वारा गठित पुलिस की विशेष टीम ने घेराबंदी कर 25 लाख रुपए की 11,520 शीशी नशीली कफ सिरप और छह बदमाशों को पकड़ लिया है। रीवा जिले के सिरमौर चौराहे से जा रही एक तेज रफ्तार कार ने स्कूटी सवार छात्र की जान ले ली। घटना को देखते ही मौके पर पहुंचे राहगीरों द्वारा छात्र को संजय गांधी अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मृत छात्र की पहचान सक्षम अग्रवाल के रूप में की गई है। मृतक किशोर शहर के ज्योति स्कूल का छात्र था। सीधी जिले के जमोड़ी थाना क्षेत्र में जमीन विवाद में घायल महिला शुक्रवार रात संजय गांधी स्मृति चिकित्सालय रीवा लाया गया है। परिजन का आरोप है कि आरोपियों ने उसके प्राइवेट पार्ट में सब्बल डाली। इसके बाद ट्रैक्टर से कुचलकर जान लेने का प्रयास किया गया। श्री रामानुज संस्कृति विश्वविद्यालय का भूमि पूजन रीवा में हो गया है। यहाँ लक्ष्मण बाग मंदिर परिसर में जनसंपर्क एवं पीएचई मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने आधारशिला रखी है। आयोजन में सांसद जनार्दन मिश्र और पूर्व मंत्री पुष्पराज सिंह उपस्थित रहे। रीवा शहर में बदमाशों ने लचर कानून व्यवस्था के बीच लगातार चोरी व लूटपाट की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं, लेकिन इन तक पुलिस नहीं पहुंच पा रही है। ताज़ा घटना शहर के समान थाना अंतर्गत द्वारिका नगर की है। यहाँ स्थित एक गोदाम के बदमाशों ने पंखा व तार चोरी कर लिया है। बताया गया है कि समान थाना अंतर्गत द्वारिका नगर में मधुर मैरिज गार्डन के पीछे एक गोदाम में चोरों ने बीती रात धावा बोल दिया। यह गोदाम तन्मय जैन निवासी द्वारिका नगर का है। नाबालिग को अगवा कर उसके साथ दुष्कर्म करने के मामले में शनिवार को सतना की पॉक्सो एक्ट के विशेष न्यायाधीश ने नाबालिग के अपहरण एवं उसके साथ बलात्कार करने के मामले में आरोपी तौफीक खान तनय जहीर खान 22 वर्षीय निवासी कंपनी बाग सुषमा प्रेस के पास थाना सिटी कोतवाली जिला सतना मध्य प्रदेश को दोषी करार दिया है। चित्रकूट में संचालित एकलव्य विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों की तबीयत शनिवार की रात अचानक बिगड़ गई। उल्टी दस्त और पेट दर्द की शिकायत पर लगभग दर्जन भर से अधिक बच्चों को देर रात जानकी कुंड अस्पताल में भर्ती कराया गया। बच्चों की इस हालत के मामले में विद्यालय प्रबंधन ने चुप्पी साध रखी है।
मध्य प्रदेश से मानसून की विदाई अगले 24 घंटे में हो जाएगी। अभी जबलपुर, रीवा और शहडोल संभाग के नौ जिलों से मानसून विदा नहीं हुई है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि पाँच साल में पहली बार मानसून जल्दी विदा होगा। इससे पहले 2018 में मानसून 4 अक्टूबर को ही विदा हो गया था। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस की पहली उम्मीदवार सूची का सभी को बेसब्री से इंतजार था। यह इंतजार अब खत्म होता दिख रहा है। सूत्रों की माने तो शनिवार 7 अक्टूबर की शाम हुई कांग्रेस केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में 103 सीटों पर उम्मीदवारों के नामों पर मुहर लग गई है। इसी के साथ यह बताया जा रहा है कि प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath अपनी पारंपरिक सीट छिंदवाड़ा से चुनाव लड़ेंगे।
मैहर नया जिला बनने के बाद पहली बार cm shivraj शनिवार मैहर पहुँचे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मैहर जिला को माता शारदा के चरणों में समर्पित करते हुए यहाँ माँ शारदा लोक बनाने का ऐलान किया। उन्होंने सतना कलेक्टर अनुराग वर्मा और मैहर की नई कलेक्टर रानी बाटड़ को मंच पर बुलाकर कहा कि मुझे यहाँ जमीन चाहिए। मैंने आचार संहिता के पहले ही माई लोक के लिए पैसे सुरक्षित रख दिए हैं। यहाँ हर की पैड़ी की तरह भाई की पैड़ी भी बनेगी।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the Khabardar news.